जीवन में कोई भी विक्तित वो तब सफल होता है जब वो संघर्ष करता है और संघर्ष भी एक सतत चलने वाली एक निरंतर चलने वाली किरिया है अगर संघर्ष के साथ साथ जजबा हो जनून हो मेहनत हो तो वो आज भी सफलतम कहलाता है जीवन में ऐसे ही सफलतम एक ऐसा व्रक्तित्व जो शिक्षा के क्षेतर से जुड़ा हुआ हो और कई स्कूलों का संचालन करता हूँ आज हम इस बात पर चर्चा करेंगे शिरी वीपी टंडन जी से टंडन जी आपका स्टूडियो में बहुत-बहुत स्वागत है धन्यवाद टंडन जी आप एजुकेशन के फील्ड में बहुत-बड़ा नाम है जानिकि यह आपको शिक्षा विद्ध अगर कहा जाए तो और कई संस्थाओं का संचालन कर रहे हैं जिनमें नामी गरामी शिक्षण संस्थाएं भी हैं तो पहले हमें अपने जीवन के बारे में बताईए कि आपका बच्पन से कैसा रुजहान रहा कैसे आपकी आप शिक्षा के कि शेतर से जुड़े कैसे मैं तो सबसे ज्यादा आपको गुरोषाली समझूंगा जब मैंने जनम लिया आखे खोली तो एक शिक्षित परिवार में मैंने जनम लिया मेरे अ मधर फादर दोनों लेक्चरार थे और मेरे ट कॉलीज हम उन्होंने, उनको मैने संगर्ष करते वे देखा, वो खुद भी हम लोगों को, हम छोटी-छोटे थे, दो-तीन बहन भाई, हमें भी पालते थे और साथ में अपने दायत्यु को भी पूरा करते थे, अपना जो कारे है शिक्षा का उसको सुचारू रूप से करते थे, और इसी वजह से वो संसकार हम में आए, जब वो सत्तर में हमारे फादर साब का दिल्ली में एजे लेक्टरार गोर्मेंट स्कूल में हमारा उनका सेलेक्शन हुआ, तो हमारी मदर ने बहुत छोटा सा शिक्षा का पोदा लगाया, उत्तम नगर और जनकपुरी जब स्टार्ट हो र अपनी सर्विस भी करते थे और सुबह हमारी माता जी का भी साथ देते थे और ऐसे बच्चों को पढ़ाया हमने देखा जहां पर उत्तम नगर में जो रिस सेंटेल्मेंट करोनी थी हमारी उनके गरीब बच्चों को पढ़ाया बहुत कम फीस में और वही चीजे वही संसका उनकी हल्प करना पेरेंट्स की वही संसकार अब जो है हमें देखने को मिले वही संसकार हमें हैं और हम भी कोशिश करते हैं कि जितने मर्जी बड़े हमारे स्कूल हैं नामी गरामी हैं लेकिन उसमें जो हमारे पेरेंट्स हैं जो लोगर मिडल क्लास लोगर क्लास के उनको ह हम हर तरह से हेल्प करें उनके बच्चों को कोई शिक्षा का भाव ना हो और अगर वह हमारे स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं तो वह भी पढ़ा सके उनके लिए हमने कुछ नियम रखे हुए हैं जिसकी वज़े से हमारे हाँ हर तरह का बच्चा आता है सबको शिक्षा का समा ने दिखा रहा है हमारे जी जो पौदा आपकी माता जीने लगाया था वह वट विख्ष का रूप ले चुका है आपकी कितनी संस्थाएं हैं और कहां कहां कप देखे संस्थाएं हमारी वैस्ट और साउथ वैस्ट दिलिक में भी हैं और NCR में गुरगावा और नोइडा मे जी शिक्षा का हमें अभाव लगा हमारे फादर बड़े विजनरी थे बहुत दूर दर्शी थे उन्होंने उसके बाद महुन गार्डन एक ऐसी कालोनी जहां पर अनुथ्राइज को नहीं थी वहां भी स्कूल को लार वहां भी शिक्षा के छेतर में वो स्कूल कमल मोडल स् स्थान रखता है बहुत लोवर मिडल क्लास लोवर क्लास के गरीब तबके के बच्चे भी उन स्कूलों में पढ़कर आईएस आईपेस बन रहे हैं और यह सब जो चीजे हैं वो हमें अपने पेरेंट से आई हूँ अप बहुत सारे सिक्षर संस्थाओं का संचालन करते हैं एक संस्थान शैक्षिरिक बिर्ष्टी से और सांसिक्रित गद्रीदियों में उत्कृष्ट परदशन करें इसके लिए आपने क्या क्या किया इसके लिए बहुत डिवोशन डेडिकेशन चाहिए जहां बैनेजमेंट को चाहिए वहां पर टीचर्स को पेरेंट्स को और पूरी इंडिया में वह प्रोग्राम हमारा थर्ड पोजिशन पर जो की पहली बार एक कोई प्रोग्राम जाने पर थर्ड पोजिशन आना बहुत बड़ी बातार फिर हम जाते रहे और हमारा 2006 में हमने एक राजिस्तानी निर्थ्य पेश किया वहां पर हमारे दोनों स्कूलों ने गोगा पीर हमेशा हम्यारी उस पर भी थर्ड पोजिशन आई लेकिन हमने एक ठान रखा था हमारी मैरेजमेंट ने पेरेंट्स ने बच्चों ने और हमारे टीचर्स ने कि जब तक हम हमारी फर्स्ट पोजिशन पूरी इंडिया में नहीं आती हम प्रेज में जाना नहीं छोड़ेंगी और 2008 में तिरंगा शाक्षी है एक देश भक्ति का बहुत जजब्य वाला प्रोग्राम जिसको कि इतनी तालिया बजी थी प्रोग्राम में वो प्रोग्राम राजपत पर जब हुआ तो उस प्रोग्राम को पूरी इंडिया में फर्स्ट पोजिशन मिली और उस टाइम के रक्षा मंत्री एक एंट्री सर ने हमें बच्चों को और हमें ऑनर किया और जब हमें थर्ड पोजिशन मिली थी दोजार्चे में तो उस टाइम के जो रक्षा मंत्री थे जो भारत रतन है अब बीच में हमारे नहीं है श्रीपड़ों मुखर जी उन्होंने हमारा ओनर किया था अनाधिकरित कलोनी में एक स्कूल स्थापिद करना और उसे सफलतम रूप देना इन दोनों में क्या अंतर है देखे मुझे तो याद आता है जब हमने 93 में मोहन गार्डर में हमारे फादर साब ने नीव रखी कमल मोडल सीनर स्कंडरी स्कूल की तो सड़के भी नहीं थी हम में में जिस दिन हमारी नीव थी उस दिन बारिश हो रही थी जो लोग पहुंचे वह में रोड नजवगर रोड पर अपने स्कूटर खड़े करके डेड़ किलोमीटर अंदर पैदल आए और लेकिन जैसे ही वह 94 में स्कूल स्टार्ट हुआ लोगों को लगा कि एक अच्छा स्कूल इस एरिये में आ गया है धीरे धीरे वहां पर इतनी पापॉलेशन हो गई कि अब वहां पर लाकों में है और धीरे धीरे छे साथ दस साल में अब सारी सुईधावी भी वहां पर है तो अनुत्राइस एरिये में स्कूल चलाना बहु अधिकार, सरकार में से बड़े भव्यास तरपा इसका परचारिद भी किया, और इसके लिए राजिया सरकारे भी धन देती है, शिक्षा के लिए केंदर सरकार भी देती है, लेकिन फिर भी कही ना कहीं, जो साक्षरता की और बढ़ना चाहिए, जिस जंग से ग्रामीन, क्षे निती ना लाईए, उससे बहुत अमूल भूत परविरतन होगा, क्योंकि इस शिक्षा निती में आप देखेंगे कि बच्चे की ग्रोथ को बढ़ाने का काम किया जाएगा, क्योंकि इस तरह के उसमें चीज़ें आई हैं, जो उस निती के हिसाब से बच्चों को और सरवार विकास की तरफ ले जाएगी, तो और मुझे तो लगता है कि अब धीरे धीरे पेरेंट्स और हमारे ध्यात के पेरेंट्स हों, अनुथ्राइज एरी के पेरेंट्स हों, चाहिए दो रोटी वो कम खालेंगे, लेकिन कोशिश करेंगे शिक्षा उनको अच्छी बिले उनके बच्चों को, जिससे उनके बच्चों का कैरियर बने, अच्छा नई शिक्षा निति में बहुत बड़ी बात है कि प्राइमरी एज्यूकिशन जो है, वो मातर भाशा में मिलेगी, क्योंकि हम लोग उस बातावर उने पले है, जहां एक एबी सी पढ़ना जाने कि फर्स्ट अच्छी बात है, अपनी मातर भाशा का तो ज्यान होना चाहिए, लेकिन हम यह भी नहीं नकार पाएंगे कि इंग्लिश क्योंकि पूरे दुनिया की एक लेंग्वेज है, भाशा है, तो पेरेंस कहीं न कहीं उस पर भी जो है, जुरूर फोकस रखता है कि मेरे बच्चे को इंग्लिश कनवर्शेशन, इंग्लिश स्पीकिंग आनी चाहिए, और मातर भाशा तो यह भूद अच्छी बात है कि हम यह अपनी मातर भाशा पर गोरव होना चाहिए, और यह जो सरकार दे किया है, बहुत अच्छा किया, ने जी एक बात, एक परसेप्शन ऐसी बन गई ह देश में जिसके लिए बार-बार चर्चा की जाती है कि जो प्राइवर्ट स्कूल शिक्षा का निजी करण हुआ तब से अमीर और गरीब के बीच में खाई जो है वो परती गई प्राइवर्ट स्कूलों की फीज ज्यादा है ये कहा जा रहा है अला कि इस बात से इंकार नहीं किया जासा था कि निजी स्कूल यह है वो गुनवत्ता पूरों शिक्षा देते हैं और सरकारी स्कूलों का स्थर अभी और भी सुधारा जाना बाकि है इस खाई को दूर करने के लिए क्या एक बड़ा कदम होना चाहिए है देखे सरकारे कोशिश तो कर रही है कि जैसे अभी जितने भी स्क्षन संस्थाएं हैं वहाँ पर 25% EWS का कोटा होता है उसमें एक बहुत गोरों की बात है सभी पेरेंस के लिए कि चाहे वो गरीब का ब बच्चा हो मिडल क्लास हो अगर EWS का बच्चा है तो वो भी उसी क्लास में पढ़ेगा तो एक समान शिक्षा की तरफ हमारा देश भढ़ रहा है और जहां तक गोर्मेंट स्कूलों की बात है वहां भी अब गुनवंता पे बड़ा धान दिया जा रहा है मैं देख रहा हू चाहिए क्योंकि बच्चों का भवश्य और कैरियर जो है उन्होंने सोपावाए स्कूलों को तो मैं चाहूंगा कि पेरेंट्स को बहुत जागरूख होना चाहिए इस कारे के लिए आटेंटन जी आप जो प्राइवेट स्कूलों की संस्था है उसके आप वाइस उपाद ए है तो आपके महां किया भूबिका आए जो एक्शन कमीटी आने डिट स्कूल है दिकोग नई स्कूल उस संस्ता का मैं वाईस प्रेज़ेनम्ट हूं हमारी संस्ता तुझधा और परेंट्सकी प्रोब्लम का हो और और च्राइब के लिए उसके संस्टा, देहिस रस्वती सम्मान से आपको समानत किया गया और भी समाज के बहुत सारे प्रुसकार आपको मिल ले हैं तो एक सम्मान पाकर कैसा मिसूस होता है आप अच्छा लगता है कि कोई अगर बेहनत करे और उसको रिकोगनीशन मिले उसका बड़ा एक अपने आप में बहुत बचे कि रूची उसमें नहीं होती है कि कौन सा इसमें ही किस विशे में आगे बड़ सकता है इसकी पहचान करने का कोई माबदन क्या है हमारे पास कौंसलर है हमारे पास स्पेशल एजूकेटर है हम बच्चों को सैमिनार के माद्दियम से बताते हैं कि आप ये ये चीजों को आप आगे एडोप्ट कर सकते हैं जिसकी जो रूची है उसके इसाब से कैरियर फेर लगते हैं हमारे हैं उस पे पेरेंट्स को बताया जाता है कि आपका बच्चा इस फील्बे भी जा सकता है ये स्टीम लेके ये स्ट्रीम लेकर इस फील्ड में भी जा सकता है लेकिन उसकी रूची का ध्यान डखना चाहिए बच्चे की क्योंकि यही दी कि सबने MBBS करनी है सबने इंजिनियर बनना है आजकर बहुत सारी चीजे हैं बहुत सारी ब्रांचीज हैं इसमें बच्चे हमारे आगे जाके सक्सेस हो सकते हैं टेंटर जी शिक्षा एक तरह से समाज सेवा ही है लेकिन कई बार देखने को मिलता है कि यह जो एजूकेशन है आज के दोर में विशुद वफसाइक हो गई है तो इस प्रसेप्शन को दूर करने के लिए हाला कि सकूल बहुत से समाजिक सरकारों से जुड़े हुए है जैसे आपके सकूल ने जब सुनामी आया तो फंड दूला के कठा करके दिया और भी आप ऐसे काम करते रहते है देखे मैं तो मानता हूँ कि सकूल एक समाजिक संस्ता है एक उसको एक चैरिटिबल वे से ही चलाना चाहिए हाँ अगर प्रोग्रस के लिए सकूल को बढ़ाना है उसकी बिल्डिंग बनानी है एक्स्टेंड करनी है तो उसमें वो पैसा लगना चाहिए और जो जरूरतमन पेरेंट्स हैं और वो चाहते है कि मेरा बच्चा सकूल में इसमें पढ़े तो उनकी मदद करनी चाहिए सकूल का उसकी मैनेजमेंट का सोसाइटिस का ये धे होना चाहिए आपने तो गरीब बच्चों के लिए निशुक किताबों की भी वस्था करते हैं आप उनकी फीस भी माफ करते हैं या कम भी करते हैं तो आपको कितना कितना लगता है कि ये काम और भी ज़्यादा व्यापक स्थर पर राश्टी स्थर पर होना चाहिए देगे बिलकुल होना चाहिए जो अभी कोविट चल रहा है इसमें जहां पर मजबूर पेरेंट्स हैं जिनकी सर्विस छोटी हुई है या कम सैलरी पर उनको दुबारा रखा जा रहा है तो उनको अरजेस्ट्मेंट करनी चाहिए स्कूल को और उनकी जो पेवेंट है उस पर रियायत भी करनी चाहिए जिससे ये जो संकट वाला दोर है वो निकल जाए और हमेशा जो स्कूलों का जो रवया होना चाहिए वो एक ऐसा सॉफ्ट रवया होना चाहिए जिसमें उनको लगे कि हमें ये काम करकर आत्मा को हमारे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि हर तरह का पेरेंट्स हैं हर तरह का कई बढ़ क्या होता है मैंने देखा है कि एक दम कोई ऐसी ट्रेजडी आ जाती है किसी का एक दम फादर एकस्पायर हो गए अब कमाने वाला कोई नहीं है जब वो पेरेंट्स उनकी मदर आती है के साथ हमारे पास तो हम उस टाइम उसको निशलक कोशिश करते हैं कि उसकी फीस निशलक कर दे उसको पढ़ाएं जिससे की उसको यह नहां लगे कि मेरे घर पे कोई रोजगार वाला नहीं रहा तो ने बच्छों Еकां क्या होगा के साथ भी काम करना चाहिए स्कूल का अच्छा अब एक सबसे बड़ा सवाल आ गया है कि करूना काल महामारी के दरान स्क्षन संस्थाइं बंध है अब वर्चूल शिक्षा का इंद्जाम किया जा रहा है बचे मुबाइल पे लैपटॉप पे घरों पे वर्चूल क्लासर ले क्या एड्योकेशन क्या ये जो इतना बड़ा गैप इतनी बड़ी मतलब संक्त आया लेव सब कुछ है स्कूल के राखरखाब भी है यह सारी चीजे तो अब यहां तक शिक्षकों के वेतन का सवाल है वह भी मानुवी दिश्ट्रिकों से दे दिया दिना पड़ रहा है तो खर्चे तो कम हुए नहीं तो कैसे आगे अभी तक स्कूल से दिल्ली स्कूल स्कूल ले कि है लगवख बंध है और बहुत और जो भी अनुथ्राइज बे यह एट तक के स्कूल है वह भी बहुत संकट वे हैं स्टैम क्योंकि इस तरह के स्कूलों में बच्चे ना तो पेरेंट्स फीस जमा करा पा रहे हैं और नहीं वह सर्वाइव कर पा रहे हैं तो एक संकट तो स बात ना करूँ कि जल्दी से यह सब चीजे ठीक हो रिवाइव हों और फिर से बच्चे चहल पहल करें स्कूलों में आकर आकर शिक्षा ग्रेंड करें तो जन्न जी आपने बहुड़ी बढ़े ही बेहतरीन धंग से अपने जीवन के अर्भों में बताया कि कितना लंबा और आप हमारे संत वानी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हाँ बेल आइकन पर क्लिक करना बिलकुल न भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले